हेलो एवरीवन, क्या आप कभी ऐसी सिचुएशन में आए हो जहाँ पे आप पहले से सोच के आए थे कि मैं सामने वाले इंसान के साथ बिल्कुल भी एग्री नहीं करूँगा, चाहे वो कुछ भी बोले, लेकिन at last you ended up doing that thing. आप उसकी बात के साथ एग्री भी करते हो और वो जो काम कहता है वो भी करते हो, इवन दो आपका करने का बिल्कुल भी मन नहीं है। Reason, you are been manipulated. और ये चीज हमारे डे टू डे बेसिस पे रोज होती है, जैसे कि टीवी एड्स, इंटरनेट एड्स, ये सारा पार्ट है manipulation का। अगर मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल दूँ, कभी आप अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे कोई भी प्रोडक्ट देखने के लिए गए हो और उसके बाद जैसे ही आप अपने सोशल मीडिया ऐप्स पे आते हो, आपको सेम प्रोडक्ट वहाँ पे लिस्टेड मिलते हैं। Reason, it is a kind of a manipulation. अगर आपको कोई चीज चाहिए होती है और वही चीज आपके आँखों के सामने आती रहेगी तो आप उस चीज को जरूर परचेज करोगे। सो, आज की बुक से मैं आपको बहुत अमेजिंग लेसन्स बताऊँगा जिससे आप किसी भी इंसान को जैसे चाहे वैसे मैनिपुलेट कर सकते हो। मूवीज की तरह नहीं कि you can make them like walk a robot, पूरी तरह से हिप्नोटाइज कर देना, लेकिन much more similar like that. But आज की जो मैं नॉलेज आपको दूँगा, आप प्लीज उस नॉलेज को एथिकल वे में यूज करना, मींस उससे किसी का नुकसान मत करना। मैं आपको ये जो नॉलेज बता रहा हूँ आप सबकी अवेयरनेस के लिए बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि हमारे आसपास भी बहुत सारे मैनिपुलेटर्स हो सकते हैं, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपके फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, इवन आपके वर्क प्लेस में आपके कोलीग हो सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब करो। क्यों? क्योंकि हर हफ्ते मैं आपके लिए ऐसी अमेजिंग बुक से अमेजिंग लेसन्स लेके आता रहूँगा। सो लेट्स कंटिन्यू, जिसमें सबसे पहला लेसन है हाइडिंग योर इंटेंशंस। जो एक पर्टिकुलर manipulator होगा, या फिर अगर हम अपनी बात करें, हम भी कभी-कभार कोई चीज किसी से करवाना चाहते हैं तो हम झूठ बोलते हैं। We try to hide the main thing. हम नहीं चाहते कि सामने वाले इंसान को सच पता चले और वो उसके बिल्कुल ऑपोजिट एक्ट करे। फॉर एग्जाम्पल, सपोज करो कि ये कोई इंसान है जो किसी कंपनी में काम करता है और अपनी जॉब को लेके बहुत ज्यादा कंसर्न्ड है। वो नहीं चाहता कि उसे अपनी जॉब से हाथ धोना पड़े। सो, वो अपने बॉस के पास जाता है और जाके पूछता है कि क्या पॉसिबिलिटीज है कि मुझे मेरी जॉब से निकाल दिया जाएगा। सो बॉस रिप्लाई में बोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। और वहीं ऑलरेडी डिसाइड हो चुका था कि वो उसे उस कंपनी से निकाल देंगे, जो कि एक काइंड ऑफ अ manipulation है। क्यों? क्योंकि उससे सच छुपाया गया। Law number second, attention seeking. जो एक पर्टिकुलर manipulator होगा वो चाहेगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग उसको देखें, उसकी अटेंशन सीक करें। क्यों? इसी तरह वो एक पर्टिकुलर ग्रुप में रह के किसी भी पर्सन को मैनिपुलेट कर पाएगा। They always want to be the centre of attention. वो चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग उनकी अटेंशन सीक करें। अब इस चीज के पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट्स दोनों हो सकते हैं। सपोज करो एक Instagram इन्फ्लुएंसर है या फिर ऑनलाइन जितने भी सोशल मीडिया पे डिफरेंट डिफरेंट इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। वो उनके इंटेंशंस पे डिपेंड करता है। इवन जब भी हम किसी पब्लिक स्पीकर को सुनने जाते हैं तो उसका काम ही होता है कि वो आपको मोटिवेटेड रखे, आपकी अटेंशन उसकी तरफ ग्रैब करके रखे, जिससे आप उसको बहुत ध्यान से सुनो। सो, अगर वो सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे के लिए ये कर रहा है तब वो आपको मैनिपुलेट कर रहा है, लेकिन अगर उससे आप दोनों का फायदा हो रहा है तब वो आपको इन्फ्लुएंस कर रहा है या फिर परसुएट कर रहा है। और इवन आपने टीवी पे भी बहुत सारी एड्स देखी होगी टबैको से रिलेटेड कि टबैको और स्मोकिंग सेहत के लिए हानिकारक है, जिससे एड्स वाले आपके लिए एक ये इमेज क्रिएट करते हैं कि smoking is injurious to health, आप उससे मर सकते हो, जो कि एक manipulation ही है लेकिन पॉजिटिव वे में। Law number third, behaving emotional. एक पर्टिकुलर manipulator जो होगा वो बहुत ज्यादा इमोशनल एक्ट कर सकता है डिफरेंट सिचुएशन में, डिफरेंट टाइम पे। वो ज्यादा एग्रेसिव हो सकता है, वो ज्यादा सेंसिटिव हो सकता है, वो इवन बहुत ज्यादा फ्रेंडली हो सकता है, वो बहुत ज्यादा केयरिंग हो सकता है सिर्फ दिखावे के लिए। Even most of the time आपने रिलेशनशिप में भी लोगों को बोलते सुना होगा कि मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकता, is a kind of a manipulation. क्यों? वो आपको ये मैनिपुलेट करके बोल रहे हैं कि अगर हम अलग हो गए तो उसका सारा फॉल्ट तुम्हारा होगा। या फिर आपको एक और सिंपल एग्जांपल दूं, जब भी बच्चों को कोई चीज चाहिए होती है तो वो सबसे पहले उसे मांगते हैं, लेकिन जब वो चीज उन्हें नहीं मिलती है तो फिर वो रोने लगते हैं। वो इमोशनली मैनिपुलेट करते हैं अपने पेरेंट्स को, और वहीं पेरेंट्स अपने बच्चों को तकलीफ में नहीं देख सकते, जिसकी वजह से वो मैक्सिमम टाइम उन्हें वो चीज ले देते हैं। Law number fourth, playing victim. हर कोई उनके लिए सॉरी फील करता है, वो चाहते हैं कि सब लोगों की सिंपैथी उनके साथ जुड़ी रहे। डजेंट मैटर आपकी प्रॉब्लम कितनी बड़ी है, लेकिन वो आपको ये फील करवाते हैं कि उनकी जो प्रॉब्लम है वो दुनिया में सबसे बड़ी है, उससे बड़ी प्रॉब्लम कोई हो नहीं सकती, जिसकी वजह से आपकी सिंपैथी उनके साथ जुड़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, सपोज करो दो दोस्त हैं, जिसमें से एक पर्सन जो है वो manipulator है। एक दोस्त बोलता है कि आज का दिन मेरा बहुत ज्यादा खराब गया, आज जब मैं ऑफिस को जा रहा था तब मेरी गाड़ी का टायर पंचर हो गया। तभी वो दूसरा दोस्त बोलता है कि यार ये तो कुछ भी नहीं है, आज मेरे साथ ये हुआ, इस तरह ये हो गया। वो आपको इतनी सारी चीजें गिना देंगे कि उन्हें लगेगा कि दुनिया में सबसे अनलकी पर्सन ही वो है, जिसकी वजह से आपकी सिंपैथी उनके साथ जुड़ जाएगी, जो कि एक और वे है अटेंशन सीक करने के लिए। Law number fifth, depending upon them. Manipulator आपकी इस तरह से कंडीशनिंग करेंगे कि वो आपके लिए ऐसी इमेज बना देंगे कि आपकी जिंदगी उनके बिना चल ही नहीं सकती। बट एक्चुअल में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बस आपको ये यकीन हो गया होता है कि अगर वो मेरी जिंदगी में नहीं रहेगा तो मैं उसके बिना अपनी लाइफ इमेजिन कर ही नहीं सकती या फिर सकता, क्योंकि मैक्सिमम टाइम ये रिलेशनशिप्स में ज्यादा होता है, जिसकी वजह से the more you depend upon them the more control they have on you. वो आपकी मदद करेंगे, आपको फेवर करेंगे ऐसे टाइम पे जब आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन no favour comes for free. Law number six, taking credits where it's not due. Manipulator की कोशिश होती है कि किसी भी बड़े काम का क्रेडिट सिर्फ उन्हें मिले, काम कोई और करे लेकिन तालियां उनके लिए बजे, जिससे होगा क्या, और लोगों की अटेंशन उनकी तरफ ग्रैब होगी। इवन आपने बहुत सारे वर्क प्लेसेस पे भी देखा होगा कि मेहनत कोई और करता है लेकिन सारा क्रेडिट कोई और लेके जाता है। रीजन, जिस इंसान ने मेहनत की होगी ही माइट बी मैनिपुलेटेड। वो सारा का सारा मुश्किल काम किसी और को दे देते हैं और अपने लिए सिर्फ छोटा सा आसान काम रखते हैं। बहुत सारे टीम वर्क में, प्रोजेक्ट्स में जहां पे बहुत सारे लोग एक साथ मिलके काम करते हैं, वहां पे बहुत सारी चीजें आपको ऐसी देखने को मिलेगी। Law number seventh, they pretend to be friends. वो आपका नाटक करते हैं दोस्त बनने का। They try to butter you, आपके साथ बहुत ज्यादा फ्रेंडली बिहेव करेंगे। हमारे साथ बहुत बार ऐसा होता है कि रिसेंटली हमें कोई इंसान मिला है और हम उसे अपनी सारी चीजें बताने लग पड़ते हैं और बाद में हमें वो उसी चीज से बहुत ज्यादा मैनिपुलेट करते हैं। इवन कभी कभार वो ये भी बोलेंगे कि अगर तुम मेरे दोस्त हो तो तुम मेरे लिए ये प्लीज कर दोगे, जिससे होता क्या है, हम इमोशनली वो चीज कर देते हैं। Reason, we don't want to make enemies. आप जो इंफॉर्मेशन या फिर चीजें किसी के साथ भी शेयर करते हो वो बातें वो किसी और को बता सकते हैं जिसे आप जानते होंगे, जिसकी वजह से आपका और उस इंसान का रिलेशन खराब हो सकता है। So always think before you speak. कौन दोस्त है और कौन नहीं, इसकी पहचान होना बहुत जरूरी है, क्योंकि किसी ने सही कहा है, the most dangerous thing in this entire world is a fake friend. Law number eighth, selective honesty. आपने बहुत बार नोटिस किया होगा कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने जो आपको बताया है वो आधा अधूरा है। मींस जो manipulator होगा वो आपके साथ सिर्फ उतनी चीजें शेयर करेगा जितना वो आपको बताना चाहता है। रीजन, वो चाहता है कि आपको सिर्फ इतनी चीज का पता हो, वो आपके साथ कभी पूरी चीज शेयर करेगा ही नहीं। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में, टीम वर्क में, सपोज करो एक ग्रुप है जिसके अंदर पांच से सात लोग हैं। सो जो manipulator होगा वो सबको वही चीजें बताएगा जो वो चाहता है कि उन्हें पता हो, और जो मेन चीजें होंगी वो अपने पास रखेगा ताकि जब वक्त आ सके तो उस चीज से उसे फायदा हो सके या फिर उस चीज से उसे सारा क्रेडिट मिल सके। ये थे वो आठ लेसन्स जो मैंने आपको how to analyse people by Daniel Spade book से बताए हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस बुक का सेकंड पार्ट बनाऊं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। टिल देन अगर आपको ये बुक चाहिए तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अलावा 29 अप्रैल 2020 को बॉलीवुड के एक बहुत अमेजिंग एक्टर इरफान खान इस दुनिया से चले गए। सो अगर आप चाहते हैं कि मैं उनके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाऊं जिसमें मैं आपको उनकी लाइफ से बहुत अमेजिंग लेसन्स बताऊं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Till then may God he rest in peace and legends never die. उनको उनकी फिल्मों की वजह से हमेशा याद रखा जाएगा। जैसे मैं कहता हूं कि कुछ लोग कभी नहीं मरते, they never die, they always remains in our memories. So till then comment करें, लाइक करें, शेयर करें और प्लीज मुझे अपने व्यूज कमेंट में बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। सब्सक्राइब करें चैनल को, हिट करें नोटिफिकेशन बटन पे जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। आप मेरे को नीचे दिए गए किसी भी सोशल नेटवर्क पे फॉलो कर सकते हो। मैं आपके लिए और भी ऐसे अमेजिंग लेसन हर हफ्ते लाता रहूंगा। Till then thanks for watching and have a nice day.